Sardiyo के मौसम में halwa खाने का मज़ा ही कुछ और है। लेकिन क्या आपको पता है कि haldi ka halwa से रोग प्रतिरोधक शक्ति, इम्यूनिटी काफ़ी बूस्ट होती है और ये काफ़ी ही टेस्टी भी होता है। Hello and welcome back to my channel KhaoGhumo। आज हम लोग जानेंगे हल्दी के halwa की रेसिपी। तो इसका तो इसकी सामग्री, इंग्रेडिएंट की लिस्ट मैंने दे दी है, जो कि आप फटाफट नोट कर सकते हैं, फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले हमें रात में दूध बॉईल कर लेना है और उसमें छुहारा जो कि ड्राई डेट्स होता है, एक लीटर दूध में डाल देना है।
ऐसा थोड़ा सा करिए तो पता चलेगा।
आधा दूध हम बाद में यूज़ करेंगे और ये बॉईल करके रात भर ऐसे ही छोड़ देना है। आधा किलो हल्दी को हम इस तरह से छील लेंगे। अच्छी तरह से छीलने के बाद उसमें छिलका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और उसको अच्छे से धो लिया है हमने। धोने के बाद उसको हम लोग काट लेंगे और काट के इसको मिक्सी में पीसना है। इतना काटना है कि अच्छे से मिक्सी में पीस जाए। ग्राइंडर में उसको पीस के एक जगह रख लेंगे। ये बादाम है जो कि रात भर सोक किया हुआ है। ढाई सौ ग्राम बादाम है, रात भर सोक किया हुआ है ये, और इसका छिलका उतार के रख लिया है हमने। इसको भी पीस लिया जाएगा। रात में छुहारा को बॉईल कर लिया था हमने। दूध भी काफ़ी गाढ़ी कर ली थी, एक लीटर दूध था ये। तो इसको दूध के साथ ही पीस लेना है। पीसने के बाद ऐसी दिखेगी। इसको हम रख लेंगे। फिर बादाम भी हम डाल के, बादाम में थोड़ा सा पानी की भी ज़रूरत लगेगी, तो हल्का सा पानी मिला लिया है जिससे कि पीसने में आराम हो। इसको भी पीस के रख लेंगे हम। साथ ही हमने 250 ग्राम काजू भी पीस लिया है। काजू पीसने के बाद ऐसे दिखेगी, एकदम अच्छे से पीस लेना है काजू को भी। तो हमारी सारी सामग्री ड्राई फ्रूट्स में सारी पिस चुकी है। ये छुहारा और बादाम का मिक्स किया हुआ है। ये हल्दी पिस चुकी है। अभी हम कढ़ाई गर्म करेंगे और वेट करेंगे कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने का। उसके बाद थोड़ा सा घी डालेंगे। घी अभी स्टार्टिंग में ज़्यादा नहीं डालना है, डेढ़ दो चम्मच डालना है। अभी जीरा क्रैकल होने लगा है, इसका कलर गोल्डन हो गया है, तो हम हल्दी डाल देंगे। अच्छे से हल्दी डाल लेंगे और इसको मिला लेंगे अच्छे से।
साथ में ही सारी सामग्री भी चेक कर लेते हैं। ये हमारी ढाई सौ ग्राम किशमिश है, ये काजू है, इसमें ड्राई डेट्स है एंड आलमंड है, जो कि दूध में किया हुआ था, रात में डाला हुआ था छुहारा को। उसके साथ ही एक लीटर दूध हमने इसमें यूज़ किया था और एक लीटर दूध हम बॉईल करने में ऑलरेडी चढ़ा के रखे हुए हैं ताकि हम बाद में इसमें हल्दी में मिलाने का काम आएगा। तो आप दूध भी साथ में बॉईल करने में चढ़ा दें या फिर बॉयल्ड दूध है तो वो कर सकते हैं। और ये हमारा ढाई सौ ग्राम क्योंकि घी हमें लेना था तो अभी और भी घी जो है हम बाद डाल लिया है हमने और साथ में चलाते रहना है। तो halwa को हम इस तरह से चलाते रहेंगे। करीब 10 मिनट तक चलाने के बाद ये इसकी क्वांटिटी हाफ हो गई है और ये ऐसी दिख रही है। ये इस तरह से भुन जानी चाहिए अच्छे से, नहीं तो हल्दी का टेस्ट कड़वापन आएगा। ये अच्छे से भुन गई है और कढ़ाई में नहीं चिपके, इसलिए कढ़ाई से बार बार चलाना पड़ेगा लास्ट में। अब हम लोग बाकी जो वन लीटर दूध बॉयल में रखा था हमने, वो भी डाल देंगे इसमें। तो हल्दी अच्छे से भुनने के बाद हमने थोड़ा सा दूध इसमें मिलाया है और जितने भी ड्राई फ्रूट्स हमारे पिसे हुए हैं वो सारा कुछ डाल देना है अलॉन्ग विद रेजिन्स। ये गुड़ है तो गुड़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम मीठा पसंद है तो कम गुड़ डाल सकते हैं। ये मैंने ऑलमोस्ट 200 ग्राम्स जैगरी डाला है। जैगरी पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर जैगरी का इस तरह से ढेला भी डाल सकते हैं जो कि मिल जाएगा आराम से। बाकी का दूध भी अब मिला लिया है और ये सबको अब मिला के फिर से हमें भूनना है अच्छे से। इसको बीच में हम इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि ये कढ़ाई में पकड़े नहीं। ये इस तरह से रहेगा। थोड़ा देर चलाने के बाद इसका कलर ऐसे चेंज हो जाएगा। ये halwa खासकर New moms के लिए काफ़ी ही beneficial होता है। जब किसी को baby होता है तो ये halwa ज़रूर दिया जाता है उनको, इससे उनकी रिकवरी काफ़ी अच्छी होती है, फास्ट होती है। ये इलायची है तो ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है इलायची तो डाल सकते हैं। तो इलायची को कूट लें और उसका पाउडर डाल दें, बाकी छिलका उसका हटा लें।
तो halwa की अच्छी खुशबू आने लगी है और ये ऑलमोस्ट बनके तैयार है। इसको बस पाँच मिनट और चलाएँगे तो ये कम हो जाएगा क्वांटिटी। इस तरह से हो गया है और ये बन गई है हमारी हल्दी की halwa, जो कि बहुत ही यम्मी दिख रहा है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें इस ठंडी में, जब मार्केट में freshhaldi मिल रही है। आपको haldi ka halwa कैसा लगा बनाने के बाद ज़रूर बताएँ और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Please like, subscribe and share with your friends. Thank you so much for watching.